नमस्कार आप सभी का स्वागत है और फ्रंट पेज दे हिंदू 23 अगस्त फ्राइडे के निउस पेपर से हम डिसकस करेंगे पहला आर्टिकल जिसका सिर्शक है मैक्रोन नौ स्पेस फोर थर्ड पार्टी मीडियेशन इन काश्मीर एक और हमारा डिसकसन होगा आज हाइलाइट जो चीजें दिख रही है वो वर्ड्स आपको नोट करते जाना है ये वर्ड्स नए है और जो भी ग्रैमर के रूल्स होंगे वो ज़रूर हम डिसकस करेंगे करंट अफेर्स यहां पर अपडेट होने वाला ही है अपका एक हम लोग जो बैट स्टार्ट कर रहे हैं अगर आपको पढ़ना है इंजेन अक्सप्रेas का अइडिटोरियल पढ़ना है या साइड वाले अडिटोरियल पढ़ने है दो तरह के यह कोर्स हम लोग चलाते हैं तो 1.99 का एक कोर्स और 2.99 का इन दोनों के लिए ही next batch की जो date है वो होगी 28th of August 28th of August से पहले पहले आप registration अपना करवा लें ताकि आप ये batch प्राप्त कर सकें बहुत सारे बच्चे पहले से जुड़ चुके हैं और इस batch में आपको PDF वीडियो के सामने ही provide करवा दिया जाता है इस newspaper का PDF प्राप्त कर सकते हैं आप टेलेग्राम चैनल से जिसका link आपको description में दिया गया है ठीक है चलिए start करते हैं और जो आपने फटा-फट कल likes की जो एक हमने निर्धारित किया था फटा-फटाप likes की target को पूरा करें जल्द ही एक और वीडियो आपके सामने होगा macron no space for third party mediation काश्मीर macron तो है वहां के जो प्रेजिडेंट है Emmanuel Macron का पूरा नाम है फ्रांस के रास्टरपती है no नहीं space stand कोई स्थान नहीं है four के लिए third party तीसरे कोई भी party के mediation मध्यस्तता इन में कश्मीर जगय का नाम है ही जमो कश्मीर तो यह कह रहे है कि कश्मीर में मध्यस्तता के लिए किसी तीसरे पार्टी का अस्तान नहीं है तीसरे पार्टी की मध्यस्तता के जगय नहीं है इंडिया to receive first rafail fighter jet next month मोदी जी ने कहा कि इंडिया to receive भारत receive करेगा या two plus v zero लगा हुआ होता है सीधा सीधा headlines में इसका मतलब है कैसा होना है तो भारत receive करेगा क्या receive करेगा first rafail fighter jet पहला अपना rafail fighter jet प्राप्त करेगा next month अगले महिने ठीक है अब चलिए news पढ़ते है तो देखिए इसमें कहा गया नरेंडर मोदी और फ्रेंस प्रेजडेंट-इम्माइन्यल मेकरोण on Thursday discuss the government's move to suspend article 370 in Jammu and Kashmir and split the state into two union territories प्राइम मिनिश्टर नरेंदर मोधी और फ्रेंस प्रेजिडेंट इमेंडल मैकरौन, भारत के प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी और फ्रांस के राष्टरपती इमेंडल मैकरौन, On Tuesday, Tuesday Go, Tuesday day का नेम है, इसलिए On का प्रियोग है, एक डेट अगर दे रखी हो तब भी On लगता ह दे रखा हो तब भी ओन लगता है लेकिन यर दे रखा हो वर्ष का नाम दे रखा हो तो उस कंडिशन में आपको लगाना पड़ता है इन ठीक है तो इन्होंने थर्स देखो discuss the government's move discuss discuss के साथ में कोई preposition नहीं लगता है एक्जाम में देखेंगे तो discuss के साथ about देकर आपसे common error का question पूछा जा सकता है वो गलत हो जागा तो यह कहना चारा है कि इन दोनोंने discuss किया मतलब discuss किया क्या government's move government की जो कदम था government का जो move था to suspend article 370 सस्पेंड का मतलब समाप्त करना article 370 धारा 370 इन जमूएं काश्मीर जमूर काश्मीर में and split और split का मतलब बांट देना विभाजित कर देना ठीक है the state the state किसके लिए कश्मीर के लिए क्योंकि हम कश्मीर की चर्चा कर रहे हैं पिद्य लगा सकते हैं क्योंकि हमें पता लग गया है कौन सा state है into two union territories बाटना किते भागों में हैं दो किंद्र साशित प्रदेशों में तो क्या बोलना चाहा है प्राइम मिनिश्टर नरेंदर मोदी और फ्रांस के राष्टपती इमैनुल मैकरों ने थास्डे को डिसकस किया गौर्मेंट का जो कदम था गौर्मेंट का जमूँ था धारा तिम सत्तर को अटाने का जम्मो कश्मीर में और उस राज्जे को दो कि gdzie इंदर में सब्सक्रेशित प्रदेश कमें बाटने का दोर्णय था उस बारे में डिसकस्षन किया ब्रीफिंग दो मेडिया privacy का मतलब actually होता है कोई भी इंफोर्मेशन देना कोई होने वाली है उसके बारे में इंफोर्मेशन दे इंपकटा और ब्रीफिंग ब दोरी आ कोई बीच में नहीं है, सीधी बातचीत हुई है, एक दूसरे से बातचीत हुई है, है ना, तो मीडिया को सूचना देते हुए, चेंटली में, after one-on-one talks, एक दूसरे से परस पर बात करके, प्रतेक्ष बातचीत के बाद, that lasted, अभी that किस के लिए है, that है, talks के लिए, वो बातच वो टॉक्स, जो की चली, lasted का मतलब, कितने समय तक चली, more than 90 minutes, किते minutes चली, 90 minutes से भी अधिक समय तक, more than, degree comparative है, 90 minutes, 90 minutes से अधिक समय तक चली, Mr. Macron said, Mr. Macron ने कहा, France would support any policy, अधिके said, यहां पे आ गया है, past आ गया है, इसलिए यहां पे would है, वरना जब statement इन्होंने कहा, तो समय तो हो जाए, तो सारे verbs को हम past में convert करते हैं, क्या कहा गया है, Mr. Macron said, Mr. Macron ने कहा, France would support, France support करेगा, any policy, कोई भी नीती, that would give the reason stability, वो नीती, जो की, अब that है, वो इस policy के लिए है, वो policy that would give the reason stability, the reason कौन सा है, कश्मीर की बात है, जो इस reason को स्तिरता देगा, adding that, यह जोडते हुए, adding that, जोडते हुए, no one should provoke violence there, provoke का मतलब भढ़काना, उकसाना, violence का मतलब हिंसा, कि कोई भी वहाँ पे हिंसा ना भढ़काए, किसी को भी यह काम नहीं करना चाहिए, वहाँ पे हिंसा भढ़काने का, sovereign issue, sovereign का मतलब independence, independent को बोलते है, sovereign, सोतंतरता का मुद्दा है यह, ठीक है, Prime Minister Modi explained, Prime Minister Modi ने explained, explain का व्याख्या की, समझाया, the decision to me, the decisions, जो भी निर्णे उन्हों ने लिये, to me, मुझे समझाया, इसका मतलब यह बात कोन बोल रहा है, यह Macron बोल रहे हैं, and said और कहा, that, that का मतलब की, this is a sovereign issue for India, कि यह एक independent issue है भारत के लिए, भारत का मुद्दा है, हम लोगी सुल जाएंगे, France believes, France का विश्वास है, that the issue of Kashmir, that the issue of Kashmir, कि Kashmir का जो इश्यू है, should be resolved, यह पैसी वह इस है, resolve का मतलब होता है, हल किया जाना, ठीक है, solve कर दिया जाना, तो Kashmir का जो इश्यू है, उसको solve कर दिया जाना चाहिए, solve किया जाना चाहिए, between India and Pakistan, इन दोनों के बीच ही solve हो जाना चाहिए, इन दोनों के द्वारा ही solve होना चाहिए, between के साथ conjunction and का प्रियोग करेंगे, and no other party should be involved, and or no other party, कोई भी दूसरी party जो है, should be involved, उसे involved नहीं होना चाहिए, no other party should be involved, किसी भी दूसरे party को involved नहीं होना चाहिए, Mr. Macron said, ये Mr. Macron ने बात कही, इसके बाद देखिए, we would like to support any policy, ये statement फिर से देखिए, कहा गया statement है, क्योंकि ये inverted commas में है, we would like to support, हम support करना चाहेंगे, any policy किसी भी नीती का, that keeps the situation stable, that policy के लिए है, keeps इसलिए है, क्योंकि policy singular है, keeps the situation stable, हम किसी भी नीती का support करेंगे, करना चाहेंगे, वो policy that keeps, keeps का मतलब रखना, the situation इस्तिती, stable स्तिर, जो स्तिती को स्तिर रखे, and free from terror, और स्तियों कैसा रखे, free का मतलब आजाद, from, किस से आजाद, terror से, आतंक से आजाद रखे, I will be speaking to, I will be speaking, I मतलब मैं will be speaking, बात करूँगा, to the Pakistan PM, शोटली, Pakistan PM से, शोटली, जल्द ही, वैसे will be speaking, future continuous है, बात कर रहा होंगा, लेकिन imagination के लिए नहोंने कहा है, कि मैं बात करूँगा, इस बात के लिए, भविश्य की संभावना, future PM से, शोटली, शोटली, जल्द ही, and would say to him, and, or, would say to him, उनसे कहूँगा, that this issue, that, की, this issue, ये मुद्दा, must be resolved, must मतलब, obligation है, बात देता है, कि इसको जरूर सोल करना चाहिए, करना ही चाहिए, bilaterally, द्वी पक्षिये, as well, ये भी कहूँगा, कि द्वी पक्षिये ही सोल कर देना चाहिए, he added, ये मैकरोने बात आगे जोड़ी, thanking the French government for its support, thanking, धन्यवाद देते हुए, present participle है, the French government, France सरकार, for, के लिए, its support, इसके सहयोग के लिए, किस पर सहयोग किया है, on security and countering cross border terror, on security सुरक्षा पर, and countering cross border terror, cross border terror मतलब सीमा पार आतंक, cross, आरपार को बोलते हैं, border, सीमा, terror, आतंक, countering का मतलब, उसके खिलाफ बोलकर, उसके खिलाफ counter का मतलब भी ये है, attack होता है counter attack, तो बिलकुल एक अटेक हुआ आप पर और counter attack मतलब आपने भी उस पर अटेक किया तो countering cross-bordered terror ठीक है Mr. Modi said Mr. Modi ने कहा India and France had finalized India and France ने finalize कर लिया था several steps अनेकों कदम several के साथ में noun plural to strengthen मजबूती देने के लिए their strategic partnership क्या मजबूत करना है अपनी अब देर क्यों आ रहा है क्योंकि इंडिया फ्रांस दो देश हो गए है strategic रणनीतिक partnership का मतलब सहयोग या साजधारी ठीक है he also said उन्होंने ये भी कहा also मतलब भी India was looking forward की भारत जो है देख रहा है look forward का मतलब भाविष्य में ऐसा expect करते हैं हम एक बात याद रखिएगा look forward to जब लगता है तो आगे verb होने पर ing लगता है तेकिन यहां तो verb है नहीं आगे इसलिए ing का प्रियोग नहीं है he also said उन्होंने ये भी कहा कि India was looking forward की भारत आशा रख रहा है to the first delivery of the Rafale fighter jets in September के September में जो पहला fighter jet है Rafale वो मिल जाएगा उसको deliver कर दिया जाएगा in the past भूत काल में Indian France have walked together भारत और फ्रांस जो हैं have walked together वो साथ साथ चल चुके हैं and fort fascism, fort का मतलब लड़े हैं fascism का मतलब फासिवाद, फासिवाद का मतलब dictatorship कह सकते हो ताना शाही के खिलाफ लड़े हैं and extremism और किसके खिलाफ उगरवाद के खिलाफ लड़े हैं together साथ साथ मिश्टर मोदी सेड ये बात मिश्टर मोदी ने कही और दूसरा जो आर्टिकल है वो है अफगान पास्टून fighters poised to enter Zammu and Kashmir poised note कर लेना poised का मतलब है तयार होना अफगान और पास्टून के जो लड़ाके हैं ये पठानी लड़ाके और अफगान लड़ाके जो हैं वो तयार हैं poised तयार हैं to enter किसके लिए तयार हैं प्रवेश करने के लिए प्रवेश कहां करना है सीमा रेखा over hundred 100 से अधिक over संख्या में अधिक होने के लिए preposition over लगता है तो 100 से अधिक trained militants प्रशिक्षित militants मतलब लड़ाके या उगरवादी positioned position का मतलब इस्तिती में लाना position का मतलब लगाए गए हैं किसके द्वारा पाकिस्तान के द्वारा कहां पर LOC पर तो LOC पर पाकिस्तान के द्वारा 100 से अधिक प्रशिक्षित militants को लगाया गया है warned intelligence inputs ये चेतावनी दी है warned किया है किसने intelligence inputs ने मतलब intelligence से जो सूचना मिली है उसके आधार पर ये बात कही गई है intelligence inputs वही intelligence inputs inputs मतलब information है यहां पे तो intelligence information जो है have warned उस उनने चेताया है inputs जो कि pluralistically have warned चेतावनी दी है that की Pakistan is recruiting Afghan and Pashtun fighters कि Pakistan जो है is recruiting वो recruit कर रहा है लगा रहा है Afghan and Pashtun fighters Afghan and Pashtun fighters को four के लिए infiltration का मतलब होता है घुसपैट किसके लिए लगा रहा है गुसपैट के लिए into Kashmir गुसपैट कहा करवा रहा है कश्मीर में and over hundred of them और उनमें सो से अधिक देम कौन है यह अफगान और पार्शन fighters की बात है और उनमें सो से अधिक जो है are positioned at various launch pads वो मतलब position ले चुके हैं वो position हैं वो इस्तिती में है at various various का मतलब भिन भिन launch pads का मतलब launch pad वैसे तो rocket के लिए launch pad होता है लेकिन launch pad का मतलब यहां पर जहां से वो अपने मनसबों को अंजाम देंगे वो launch pad जहां से वो launch करेंगे अपने mission को along the line of control, line of control के सहरे सहरे there have also been specific intelligence inputs that the Pakistan based terror group Jaysh Muhammad has deployed over a dozen Afghan pathan terrorists for border action team attempts there have there से sentence का start है तो पहले देखिये verb है और उसके बाद में subject intelligence inputs है तो यह भी inputs मिले हैं specific का मतलब wishes there have also been ऐसा भी रहा है specific, vicious, intelligence inputs, intelligence की जानकारिया मिली है that key, the Pakistan based terror groups, Pakistan based Pakistan आधारित terror group, आतंकी संगठन, Jaysh Muhammad ये नाम है hedge deployed, deployed का मतलब होता है तैनात करना उसने तैनात की हैं, कितने? over a dozen Afghan एक दरजन से एदिक अफगान और पठान terrorists को for border action team attempts, किसके लिए? border action team attempts के लिए, comprising, comprising का मतलब शामिल होना होता है, और comprise जब passive voice में आता है तो इसके साथ off लगाते हैं, active voice में आता है तो कोई भी यहाँ पर preposition नहीं लगता comprising Afghan militants, उसमें Afghan के लड़ाके शामिल हैं militants का लड़ाके and highly trained और उच्छ प्रसिक्षित special services group, SSG के full form है, special services group है of the Pakistan Army, Pakistan Army के and for infiltration or infiltration के लिए infiltration, घुसपैट कहां पे? लिपा वैली में और लिपा वैली कहां पढ़ती है? नौर्थ कश्मीर में, defense sources said, defense sources ने ये बात कही, defense road ने ये बात कही, they added, उन्होंने ये भी कहा किनों ने, defense sources ने, that key, Pakistan is desperately, desperately मतलब बहुत जबरदस्त, trying का परियास कर रहा है, बहुत ज़दा परियास कर रहा है, desperate attempt है उसके, to keep the LOC active, किसके लिए to keep का मतलब रखना, the LOC सीमा रेखा, active सक्रिये बनाए रखने का परियास कर रहा है, in an attempt, किस परियास में, in an attempt, इस परियास में, to keep international focus, ताकि वो क्या कर सके, keep का मतलब रखना, international antirastry ये, focus का मतलब ध्यान, और focus के साथ में ओन लगता है, preposition की antirastry ये, जो ध्यान है, या दुनिया का ध्यान है, वो लगा रहे, कश्मीर पर, in the aftermath, aftermath, aftermath का मतलब होता है, परिणाम, किस के परिणाम में, किस के बाद, of recent developments there, जो हाल ही में घटना करम घटे हैं, development वैसे विकास होता है, लेकिन यहां development जो भी घटना, अभी फिलाल घटी है, उसके परिणाम सोरूब, the inputs have also warned, the inputs वही जो सूचनाए है, information है, have also warned, उन्होंने ये भी चेतावनी दी है, have warned है, तो चेतावनी दी है, also ये भी चेतावनी दी है, of attempts, किनकी परियासों की, by terrorists, किस के परियास, आतंकियों के, क्या परियास, to carry out attacks, carry out का मतलब है, execute करना, carry out का मतलब करियान विद करना, कि वो आकर्मन करेंगे, in major cities, कहां पर, मुखे, शहरों में, the sources added, ये बात sources ने जोड़ी है, on the situation in Kashmir, Kashmir में जो situation है, उस पर, which remains under a security clampdown, clampdown का मतलब थोपने की process होती है, pressurize करने का process होता है, on the situation in Kashmir, Kashmir के situation पर, which remains under a security clampdown, which, क्या है, situation, remains, वो अभी बनी हुई है, under a security clampdown, सुरक्षा के अधीन, या सुरक्षा का वहाँ पर दबाव है, security officers वहाँ पर है, officials said, अधिकारियों ने कहा, officials, अधिकारी said, कहा, relaxing of restrictions, restrictions को हटाना, relaxing का थोड़ा सा आराम दे देना, छोड़ देना, restrictions को हटाना, had to be calibrated to prevent violence, तो official said, relaxing of restrictions had to be calibrated, calibrate का मतलब मापन करना, measure करना, to prevent violence, violence को रोकने के लिए, restrictions को relax करना जो है, उसको calibrate करना पड़ता है, to be करना पड़ेगा मतलब, यह मतलब किसी के द्वारा है, इसलिए passive है, calibrate का मतलब measure करना है, मापन करना है, mark करना है, चिनहित करना है, तो violence को prevent करने के लिए, restrictions को relax किया जाना पड़ेगा, ठीक है, अब देखिए, दो window और हैं, यहाँ पर पढ़ लेते हैं, हम चोटे होटे बिंदू है, FATF, FATF क्या है, FATF wing में blacklist पाकिस्तान, FATF क्या है, financial action task force है, यह जो wing, wing मतलब शाखा ब्रांच में हो सकता है, ऐसा में model है, और यह कोई probability के लिए आता है, blacklist पाकिस्तान और पाकिस्तान को blacklist में डाल सकता है, तो देखिए, after being greylisted, greylist में था पहले, greylist का मतलब पहले चेताव नहीं दिती है, blacklist मतलब सारे जो व्यापार हैं, या फिर कहीं loan देने का process है, चुकि आर्थिक मार जहल रहा है, पाकिस्तान और इसको loan चाहिएगा, तो कोई भी देश loan नहीं देगा, after being greylisted, after, after के साथ ING क्योंकि preposition है, greylisted, greylist किये जाने के बाद, add the financial action task force plenary, plenary का मतलब संपूर्ण रूप से, full, तो पूर्ण तया greylist किये जाने के बाद, पाकिस्तान faces, पाकिस्तान जहल रहा है, being put on the blacklist, being put, इसे रखा जा रहा है, on the blacklist, blacklist में, देखिए, on इसलिए है क्योंकि एस्ताई होता है, इस्ताई तो आते हैं, एक बार blacklist में आगे तो अच्छे काम अपने किये तो blacklist से नहीं आटेंगे, तो जब एस्ताईत्व की बात आती है, temporary membership की बात आती है, तो वहाँ पे on copy हो करते हैं, अब the FATF, Asia affiliate, affiliate का मतलब, जो माननेता प्राप्त है Asia के, जो माननेता प्रसनस्ता है FATF, उसने Asia Pacific Group, APG, that will conclude its meeting on Friday, यह जो है, यह नाम है, will conclude, conclude का मतलब अंत करना है, पूरा करना है, its meetings, अपने सम्मेलन, अपने meetings on Friday, Friday हो complete करेगी, अगला है top level meet on Kashmir, top level उचिस्तरिय, meet का मतलब मिलना on Kashmir, top level meet on Kashmir, उचिस्तरिय वारता कश्मीर पर, the secretaries of the union ministries, जो केंद्रिय मंत्री मंडल है, उसके सचीव है, we'll meet, वो मिलेंगे on August 28, 28 अठाइस अगस्त को, to discuss the implementation, क्या discuss करने के लिए, discuss के साथ के preparation तो लगेगा नहीं, the implementation, implementation, implement करने का process, implement क्या होता है, कोई चीज़ लागू करना, implementation लागू करने का प्रक्रिया, of the Jammu and Kashmir Reorganization Act, Jammu Kashmir का जो पुनर गठन, Reorganization, पुनर गठन, Act कानून, 2019 है, उसके implementation की चर्चा करने के लिए, that will come into effect on October 31st, और यह जो है, इस Act के लिए है, that will come into effect, comment effect वो लागू हो जाएगा, comment effect वो लागू हो जाएगा, कब 31 October को, यह था, आज के इस session में, उमीद करता हम अच्छा लगा होगा, फटा पट शेर किर दीजिए, फटा पट लाइक कर दीजिए, और अगर अब तक आपने शेर नहीं किया है हमारा चैनल, तो सब्सक्राइब करें सबसे पहले, और सब्सक्राइब करने के बाद, आप बैल आइक को जड़रू क्लिक करें, ताकि आने वाले वीडियो उसकी नोटिफिकेशन भी मिलती रहे, और लोगों के भी इसके बारे में बताएं, thanks a lot, मिलते हैं जल्दी, एक नए आर्टिकल के साथ, तब तक नमस्कार